Hello everyone, welcome to commerce spread the CS. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Foreign trade management के MCQs को। इसके पहले फर्स्ट पार्ट में 25 क्वेश्चन तक हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 26 से यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, which of the following is true about Indian trade policy 2015 to 2019। Bharat व्यापार नीति निर्यात और आयात 2015 से 2019 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सबसे पहला है आपका डबलिंग द एक्सपोर्ट, निर्यात को दोगुना करना। दूसरा है achieve 3.5% share in global export, व्यवसाय वैश्विक निर्यात में 3.5% हिस्सेदारी शामिल करना। और तीसरा है आपका introduced two new schemes M E I S and S E I S, दो नई योजनाओं की शुरुआत करना। चौथा है इंट्रोड्यूस्ड सिंप्लीफाइड आयात निर्यात फॉर्म। तो यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिया है आपका, यहाँ पे कोड दिया हुआ है कि सिर्फ पहला और दूसरा सही है, पहला और तीसरा सही है, दूसरा और तीसरा सही है, all of the above correct है। तो जितने भी स्टेटमेंट दिए गए हैं, चाहे डबल करना एक्सपोर्ट को, 3.5% ग्लोबल एक्सपोर्ट में उस शेयर को अचीव करना था, फिर दो नई स्कीम्स लाई गई थी और उसके साथ साथ जो आयात निर्यात फॉर्म था उसको ईजी कर दिया गया था, सिंप्लीफाइड फॉर्म में प्रेजेंट किया गया था। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट 2015 टू 2019 से रिलेटेड सही हैं। इसका आंसर होगा option number D, all of the above. Question number 27 है आपका, what are the main, what are the two main functions of W T O? विश्व व्यापार संगठन के दो मुख्य कार्य क्या हैं? तो दो मुख्य कार्य है आपका व्यापार संगठन के संस्थागत ढांचे का प्रशासन और इसके सदस्यों के बीच में आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देना। To administration of WTO's institutional framework and the promotion of economic cooperation amongst the members. जितने भी मेंबर हैं उनके बीच में सहयोग करना और उसके साथ साथ जो फ्रेमवर्क है उसका, उसको एडमिनिस्टर करना। क्वेश्चन नंबर 28 है आपका, what is full form of SEZ? तो इसका फुल फॉर्म होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर 29 है आपका, the balance of payment of a country is a systematic record of. किसी भी देश का भुगतान संतुलन एक व्यवस्थित रिकॉर्ड होता है किस चीज़ का? तो जितने भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किए जाते हैं for a given period of time, मतलब यहाँ पे इंक्लूड किया गया है कि नॉर्मली अ ईयर, मतलब एक सामान्य रूप से एक वर्ष में किसी भी देश के द्वारा जितने भी आयात और निर्यात किए गए हैं उनका एक निश्चित अवधि के अंतर्गत लेन देन जो, जो भी है उसको रिकॉर्ड करना किसमें किया जाता है? बीओपी में किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है आपका, devaluation of currency will be more beneficial if prices, मुद्रा का अवमूल्यन अधिक लाभकारी कब होगा? तो ये होगा आपका जब export, export become cheaper to importers, यानी कि आयातकों के लिए निर्यात सस्ता हुआ है। जब डिवैल्यूएट किया जाता है करेंसी को तो उससे प्राइजेस जो होते हैं वो कम हो जाते हैं, तो एक्सपोर्ट चीपर हो जाता है, मतलब यहाँ के जो सामान होंगे वो किसी और कंट्री में सस्ते दाम पर बिकेंगे। अगर सस्ते दाम पर बिकेंगे तो वहाँ के लोग खरीदेंगे। वहीं पर जब इंपोर्ट करेंगे इंडिया वाले तो उनको महंगा पड़ेगा क्योंकि वैल्यू कम हो गई है, और जब मुद्रा का वैल्यू कम हो जाता है तो परचेजिंग पावर कम हो जाती है, और परचेजिंग पावर कम होने का मतलब है कि अगर किसी सामान के लिए हमको पहले पाँच रुपये देना पड़ रहा था तो अभी सात रुपये देना पड़ेगा, तो एक्सपोर्ट चीपर हो जाता है और इम्पोर्ट महंगा हो जाता है। तो इससे प्रमोशन ऑफ एक्सपोर्ट होता है और उसके साथ साथ डिमोशन ऑफ इम्पोर्ट भी होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है आपका, convertibility of rupee employ implies, रुपए की परिवर्तनीयता का तात्पर्य क्या है? तो इसका मतलब होता है ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है freely permitting the conversion of rupee to other major currencies and vice versa, रुपए को अन्य प्रमुख मुद्राओं में बदलने की स्वतंत्र रूप से अनुमति देना और उसके विपरीत, मतलब किसी भी देश की मुद्रा जो जैसे लीडिंग होती हैं, जैसे आपका डॉलर हो गया या फिर यूरो हो गया, उनके फॉर्म में कन्वर्ट करना कन्वर्टेबिलिटी ऑफ रूपी में आता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है आपका, consider the following actions which the government can take, निम्नलिखित कार्यों पर विचार कर सकती है, मतलब गवर्नमेंट क्या-क्या कर सकती है। सबसे पहला आपका ऑप्शन है डीवैल्यूइंग द डोमेस्टिक करेंसी, घरेलू मुद्रा का अवमूल्यन। दूसरा है रिडक्शन ऑफ एक्सपोर्ट सब्सिडी, निर्यात सब्सिडी में कमी कर सकती है। Adopting suitable policies which attract greater FDI and more funds from FIIs, उपयुक्त नीतियों को अपनाना जो एफआईआई से अधिक एफडीआई और अधिक धन को आकर्षित कर सकती है। अब यहाँ पर पूछा क्या है कि आपको ये बताना है कि अगर करंट अकाउंट डेफिसिट हो रहा है तो उपयुक्त तीनों में से कौन सा एक्शन गवर्नमेंट ले सकती है। तो ये है आपका ऑप्शन नंबर डी, फर्स्ट और थर्ड। सेकंड ऑप्शन को नहीं ले सकती है कि एक्सपोर्ट सब्सिडी को कम नहीं कर सकती है। क्यों नहीं कर सकती है? क्योंकि एक्सपोर्ट तो हमारे यहाँ से किया जा रहा है ना, और जब हमारे यहाँ से किया जाएगा तो फॉरेन करेंसीज हमारे पास आएंगी, तो एक्सपोर्ट को रिड्यूस नहीं किया जाता है, एक्सपोर्ट को प्रमोट किया जाता है। तो बाकी सारे ये जो फर्स्ट ऑप्शन है और थर्ड ऑप्शन है, डिवैल्यूएशन ऑफ मनी किया जाएगा ताकि एक्सपोर्ट ज़्यादा किया जा सके, इंपोर्ट को कम किया जा सके, और उसके साथ साथ एफडीआई और एफआईआई को और पॉलिसीज़ बना करके अट्रैक्ट किया जा सकता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है आपका, consider the following statement regarding current account deficit C A D. चालू खाता घाटा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। पहला है, a current account deficit indicates that a country is importing more than its export. पहला ऑप्शन आपका करेक्ट लग रहा है। चालू खाता यह बताता है कि कोई भी देश जितना निर्यात कर रहा है उससे अधिक आयात कर रहा है। दूसरा है, both government and private payments are included in calculation of C A D. C A D की गणना में सरकारी और निजी दोनों भुगतानों को शामिल किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी है आपका, CAD is always bad for the country and its economy as it drains the country's forex reserve. जो कैड है देश और उसकी अर्थव्यवस्था के लिए हमेशा खराब होता है क्योंकि यह देश के विदेशी मुद्रा भंडार को खत्म करता है। अब पूछा है कि इनमें से कौन सा सही है, तो जो फर्स्ट और सेकंड है, ऑप्शन नंबर ए, फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट है। जो कैड है वो हमेशा क-, किसी भी कंट्री के लिए ख़राब नहीं रहता है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ इमरजेंसी आ जाता ही है जिसके लिए इंपोर्ट ज़्यादा करना पड़ता है, एक्सपोर्ट कम करना पड़ता है। चाहे किसी अर्थव्यवस्था को डेवलप करने के लिए भी, अ, डेफिसिट को एक बार बियर करना ही पड़ता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है आपका, the term paper gold refers to. Paper gold शब्द का अर्थ क्या है? तो पेपर गोल्ड शब्द आपका एस डी आर से संबंधित है, मतलब special drawing right, option number A. और ये किसके द्वारा दिया जाता है? I am F के द्वारा दिया जाता है। एस डी आर का फुल फॉर्म भी आपके क्वेश्चन में हो सकता है कि एस डी आर का फुल फॉर्म क्या है? स्पेशल ड्राइंग राइट, विशेष आहरण अधिकार। थर्टी फाइव है आपका, which of the following best explains the debt service coverage ratio. निम्नलिखित में से कौन सा ऋण सेवा कवरेज अनुपात की सबसे अच्छ-, अच्छी व्याख्या करता है? तो ये है आपका option number A, it is the amount of export earning needed to meet country's annual external debt. यह किसी भी देश के वार्षिक विदेशी ऋण को पूरा करने के लिए आवश्यक निर्यात आय की राशि है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है आपका, which one of the following is not correct in context of B O P in India during 2013 to 2014। 2013-14 के दौरान भारत के भुगतान संतुलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो capital account balance was negative, ये आपका नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। जो पूंजी खाता शेष था वो ऋणात्मक है, ऐसा नहीं है। बाकी ये तीनों ऑप्शन आप एक बार पढ़ लीजिएगा कि भारत का आयात निर्यात आयात से कम था, व्यापार संतुलन ऋणात्मक था और शुद्ध अदृश्य सकारात्मक थे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है आपका, F D I is investment directly into production by foreign country, which of the following mode is correct. F D I विदेशी देश द्वारा सीधे उत्पादन में निवेश है, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका इसका है? तो buying a company in target country, किसी भी जैसे यूएस है उसका टारगेट कंट्री है इंडिया, तो यहाँ इंडिया की किसी कंपनी को खरीद लेना, और तीसरा ऑप्शन है investing in the shares and stock of target countries company, ये दोनों सही है एफडीआई के लिए। तो किसी भी देश में शेयर्स को खरीदना, उसके जो स्टॉक्स हैं उनमें इन्वेस्ट करना, किसी कंपनी को खरीद लेना, ये एफडीआई के अंतर्गत आता है। और ऑप्शन नंबर बी है आपका expanding operations of an existing company, मौजूदा कंपनी के संचालन को विस्तार करना, ये एफडीआई में नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है आपका, India's export in international trade, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भारतीय निर्यात लेस देन वन परसेंट है, more than one percent but less than three percent, five percent और मोर देन फाइव परसेंट, तो ये एक परसेंट से अधिक है लेकिन तीन परसेंट से कम है, ऑप्शन नंबर बी। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में कंफ्यूज मत होइएगा, इंपोर्ट मतलब ऐसे याद कर लीजिएगा, I am मतलब हम लोग अपने यहाँ खरीद रहे हैं, ई एक्स मतलब यहाँ से हम लोग भेज रहे हैं, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है आपका, foreign exchange and foreign currency in India is govern by, Bharat में विदेशी मुद्रा और विदेशी मुद्रा, फॉरेन एक्सचेंज मतलब होगा विदेशी विनिमय और विदेशी मुद्रा किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, तो ये नियंत्रित किया जाता है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है आपका, which of the following is correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? India's trade review policy is carried out every four year, Bharat की व्यापार समीक्षा निधि हर साल, हर चार साल में की जाती है, ये करेक्ट है। दूसरा है आपका W T O has a mechanism for review of trade policies of its member countries, विश्व व्यापार संगठन के पास सभी सदस्य देशों के व्यापार नीतियों की समीक्षा का एक तंत्र है। ऑप्शन नंबर सी है आपका बोथ करेक्ट, तो दोनों के दोनों कथन सही हैं। इसके शायद पहला या दूसरा क्वेश्चन नंबर था जहाँ पर 2015 से लेकर के 2019 वाला था वो क्वेश्चन था, तो आप इससे रिलेट करके याद कर सकते हैं कि 2015 से 2019 तक का वो रिव्यू करके उसके बाद इंडिया से रिलेटेड ट्रेड पॉलिसी पे आ, कुछ कमेंट्स किए गए थे, उसमें से कौन सा कथन सत्य था। तो ये चार साल पे होता है और डब्ल्यू टी ओ के पास एक मैकेनिज़्म है जिससे वो क्या करती है, हर जितने भी मेंबर कंट्रीज़ हैं उनके ट्रेड पॉलिसीज़ को वो देखती रहती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है आपका, which of the following institution is related to export finance and insurance, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था निर्यात वित्त पोषण और बीमा से संबंधित है, तो वो संबंधित है आपकी ई सी जी सी।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है आपका, an import tariff is a tax और ड्यूटी लेवाइड ऑन कमोडिटीज। आयात शुल्क वस्तुओं पर लगाए जाने वाले शुल्क या कर है, तो वो होता है आपका इम्पोर्टेड, मतलब जो आयात किए जाने वाले वस्तुएं हैं उस पर लगाया जाता है। फोर्टी थ्री है आपका एन, यहाँ पे डैश होगा, dash is a tax और ड्यूटी लेवाइड ऑन एक्सपोर्टेड कमोडिटीज। निर्यात की गई वस्तुओं पर लगाए जाने वाले कर या शुल्क को क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं एक्सपोर्ट। अगर इंपोर्ट वाला है तो उसको इंपोर्ट टैरिफ कहेंगे, अगर एक्सपोर्ट वाला है तो एक्सपोर्ट टैरिफ कहेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है आपका, dash refers to purchase of goods from a foreign country. किसका तात्पर्य है किसी भी देश, देश से माल को खरीदना, तो उसका मतलब होता है इंपोर्ट ट्रेड, सामान को बाहर से मंगाना, आयात व्यापार। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है आपका, dash is a fixed percentage on the value of traded commodity. Dash व्यापारिक वस्तु के मूल्य पर एक निश्चित प्रतिशत है, तो वो है आपका एड वैलरम। मतलब जैसे कोई भी कमोडिटी पाँच सौ की है तो टैक्स लग जाएगा आपका दस परसेंट, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि वो फिक्स परसेंटेज ऑफ अमाउंट है जो एज अ टैक्स कट जाएगा, तो वो होता है एड वैलरम। फोर्टी फाइव है आपका, cash grant loan at low rate and tax holidays are example of. नगद अनुदान देना, कम दर पर ऋण देना या फिर कर की छूट कर देना, ये किस में आता है, तो ये आता है गवर्नमेंट के द्वारा सब्सिडीज दी जाती हैं जो एक्सपोर्ट कंपनीज होती हैं उनको। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है आपका, dash refers to sale of goods to a foreign country. किसका तात्पर्य है विदेश, विदेशी देश को माल की बिक्री करना, मतलब बेचना सामान को, तो वो किस में आएगा, एक्सपोर्ट में। जब सामान को हम लोग खरीदते हैं तो वो इम्पोर्ट में आता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है आपका, dash is combination of an ad valorem and specific tariff, यानी कि जो वैल्यू पर लगता है एक फिक्स्ड अमाउंट और उसके साथ साथ विशिष्ट टैरिफ, अगर इन दोनों को जोड़ा जाए तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं मिश्रित टैरिफ, कंपाउंड टैरिफ, जहाँ पर दोनों को जोड़ रहे हैं, एड वैलरम को और स्पेसिफिक टैरिफ दोनों को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है आपका, dash refers to goods imported from one country and are exported to another country. एक देश से माल को मंगाना और किसी दूसरे माल, किसी दूसरे देश को उस माल को बेच देना, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको कहते हैं इंट्रापोर्ट ट्रेड। इंट्रापोर्ट ट्रेड, इसका हिंदी नहीं मिल रहा था तो उसको मैंने हिंदी में ही लिख दिया है, आप एक बार इंग्लिश में अगर क्वेश्चन आता है तो आप देख लीजिएगा।
बस कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए कि जैसे यूएसए है, चाइना है और यहाँ इंडिया है। इंडिया कोई सामान यूएसए से मंगाता है और वो सामान चाइना को बेच देता है। जो सामान उसने यूएसए से मंगाया है वो सामान चाइना को बेच दिया, तो उसको हम लोग बोलेंगे इंट्रापोर्ट। क्वेश्चन नंबर 49 है आपका, dash is a group of countries agree to abolish all trade restrictions and barriers. Dash देशों का एक समूह है जो व्याप-, सभी व्यापार प्रतिबंधों और बाधाओं को समाप्त करने के लिए सहमत है। तो ये है आपका फ्री ट्रेड एरिया, इसको एफ टी ए के नाम से भी जानते हैं, मुक्त व्यापार क्षेत्र। इसके अंतर्गत क्या होता है कि कोई भी देश एक दूसरे के साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेड कर सकते हैं जहां पर शुल्क कोई नहीं लगा है, जैसे कस्टम ड्यूटी हो गया, एक्साइज ड्यूटी हो गया, इंपोर्ट टैरिफ हो गया, एक्सपोर्ट टैरिफ हो गया, एड वलरम हो गया, वो सारी चीज़ें उसको हटा दी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 50 है आपका, dash was established by multilateral treaty of 23 countries in 1947। Dash 1947 में 23 देशों की बहुपक्षीय संधि द्वारा स्थापित किया गया था। तो ये है आपका general agreement on trade and tariff. अब ये पूछ सकता है कि गेट की स्थापना कब की गई थी, तो 1947। जब स्थापना की गई थी तो कितने देश थे, तो 23 थे। गेट का फुल फॉर्म भी हो सकता है, डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म हो सकता है, नाफ्टा का हो सकता है, अंकटाड का हो सकता है, तो वो सब फुल फॉर्म से आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 51 है आपका, dash refers to tax imposed on import. आयात पर लगाए जाने वाले कर को क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं टैरिफ। क्वेश्चन नंबर 52 है आपका, when did the World Trade Organization came into existence. विश्व व्यापार संगठन कब लागू हुआ था, तो वो है आपका 1 जनवरी 1995। अब डब्ल्यू टी ओ से रिलेटेड ये भी पूछ सकता है कि किसको वो रिप्लेस किया था, तो गेट को रिप्लेस किया था। G A T T, G A T S अलग है, जी ए टी टी अलग है। जो गेट्स था वो डब्ल्यू टी ओ का ही एक एग्रीमेंट था, लेकिन ये जो गेट है वो अलग से था, जिसको रिप्लेस करके डब्ल्यू टी ओ को बनाया गया था 1 जनवरी 1995 में। और इससे रिलेटेड एक और पूछ सकता है कि गेट का सबसे लास्ट राउंड कौन सा हुआ था, कहाँ पर हुआ था, तो उरुग्वे राउंड हुआ था, जिसमें गेट को समाप्त, अ, गेट को समाप्त कर दिया गया था। अ, शायद, अ, 1984 से स्टार्ट हुआ था या 1983 से स्टार्ट हुआ था और वो 1993 तक चला था, पूरा वो राउंड चला था। उसके बाद फिर ये डिसीज़न लिया गया कि डब्ल्यू टी ओ की इस्टेब्लिशमेंट की जाएगी और उसको, अ, आर्थर डंकल ने प्रपोज किया था कि गैट की जगह पर डब्ल्यू टी ओ को रखा जाए, डब्ल्यू टी ओ की स्थापना की जाए, तो इसलिए उसको डंकल के नाम से भी वो प्रसिद्ध है। और उन्होंने 10,000 पेजेस के वो दिए थे, प्रपोजल दिए थे कि W T, W T O को क्यों रखा जाए। क्वेश्चन नंबर 53 है आपका, how many members are present in W T O. विश्व व्यापार संगठन में कितने मेंबर्स हैं, तो वो है आपका 164।
Where is headquarter of W T O? Headquarter है इसका जेनेवा में। क्वेश्चन नंबर 55 है आपका, which of this institution is not a part of World Bank community? इनमें से कौन सा संस्थान विश्व बैंक समुदाय का हिस्सा नहीं है? तो विश्व बैंक के टोटल पाँच पार्ट्स हैं, आईएफसी हो गया, आईडीए हो गया, आईबीआरडी हो गया, मीगा हो गया, आईसीएसआईडी हो गया, तो वो सब इंक्लूड हैं। डब्ल्यूटीओ एक अलग संस्थान है। क्वेश्चन नंबर 56 है आपका, along with the World Bank and dash WTO is the third economic pillar of world wide dimension. विश्व बैंक और डैश के साथ विश्व व्यापार संगठन विश्वव्यापी आयामों का तीसरा आर्थिक स्तंभ है। तो वो होता है आपका International Monetary Fund IMF. IMF और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड के ट्विन भी बोले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 है आपका, which of the following statement is false? निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? India's vote share in International Monetary Fund is 10%, ये गलत है। Question number two, sorry option number two है, both IMF and IBRD have headquarters in Washington. IMF और आईबीआरडी दोनों का वाशिंगटन में मुख्यालय है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। आईबीआरडी को वर्ल्ड बैंक के नाम से जाना जाता है, ये भी सही है। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक दोनों को ब्रेटन वुड ट्विंस भी कहा जाता है। तो ये तीनों ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा क्योंकि वोटिंग राइट 10% नहीं है। क्वेश्चन नंबर 58 है आपका, among the following options which one is not objective of WTO? निम्नलिखित में से कौन सा विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य नहीं है? तो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना सही है। To improve standard of living of people of member countries, जितने भी सदस्य देश हैं उनके जीवन स्तर में सुधार करने के लिए कार्य करना, ये भी सही है। To enlarge production and trade of goods, माल के उत्पादन और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए वो मोटिवेट करते हैं, वो भी सही है। To improve the balance of payment situation of member countries, ये इसका पार्ट नहीं है। Option number B correct answer है। क्वेश्चन नंबर 59 है आपका, who is current director general of W T O? W T O के वर्तमान महानिदेशक कौन है? तो ये हैं आपके Robert Azevedo. Question number 60 है आपका, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। ट्रिप्स यानी कि trade related aspect of intellectual property rights, ये फुल फॉर्म भी आपको याद होना चाहिए। ट्रिप्स हो गया, ट्रिम्स हो गया, गेट्स हो गया, फिर उसके बाद जो संस्थान है उनसे रिलेटेड थोड़े थोड़े इन्फॉर्मेशन होने चाहिए, क्योंकि जो Foreign trade management का सिलेबस है वो इतना ज़्यादा ब्रॉड है, क्वेश्चंस चाहें तो बहुत सारे बन सकते हैं। Agreement is administered by dash, TRIPS को, ट्रिप्स समझौते को किसके द्वारा प्रशासित किया जाता है? तो ये सब के सब ट्रिम्स हो गया, ट्रिप्स हो गया, गेट्स हो गया, ये सब डब्ल्यूटीओ का पार्ट था। जब गेट को हटाया गया था तो टोटल डब्ल्यूटीओ के साथ 8 और एग्रीमेंट्स आए थे, तो उसमें एक पार्ट है आपका ट्रिप्स।
आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हों। किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।